फ्रेंड्स, मैं एक बार फिर से हाजिर हूँ लेकर एक नई job update. तो जो आज की job update है वो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबके साथ एक हैप्पीनेस शेयर करना चाहती हूँ, और वो बात ये है कि हमारे चैनल ROZGARforyou ने 200 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट कर लिए हैं। सबसे पहले मैं thanks करना चाहती हूँ फर्स्ट 200 सब्सक्राइबर्स का जिन्होंने हमें सपोर्ट किया। Thank you so much. और उसके साथ ही मैं रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ उन व्यूअर्स से जो हमारा चैनल विज़िट तो करते हैं, हमारी वीडियोस देखते तो हैं, पर चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहे, तो आप भी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि जल्द ही मैं आपके साथ फर्स्ट 300 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करने की ये छोटी सी हैप्पीनेस भी ज़रूर शेयर कर सकूँ। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं, हमारी आज की नोटिफिकेशन को कवर करते हैं। फ्रेंड्स, जो हमारी आज की नोटिफिकेशन है ये आई है रेल रेलवे से, metro rail recruitment है ये। ऑनलाइन इसके लिए अप्लाई करना है और काफ़ी सारी इसमें पोस्ट है और इसमें पे काफ़ी ज़्यादा है, High Salary है इसमें, और बॉयज़ और गर्ल्स दोनों ही इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छी रिक्रूटमेंट है, स्पेशली उन फ्रेंड्स के लिए जो काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे, रेलवे में एक अच्छी सी जॉब ढूंढ रहे थे काफ़ी टाइम से। तो ये रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन स्पेशली उन्हीं के लिए है। तो चलिए जल्दी से अब कवर करते हैं कि ये नोटिफिकेशन कहाँ से आई है, क्या इसमें पोस्ट है और उन पोस्ट की क्या डिटेल्स हैं। चलिए अब हम कवर करते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए चेक कर लेते हैं पोस्ट की सारी डिटेल्स को। ये है एडवर्टीज़मेंट। तो चलिए चेक करते हैं। फर्स्ट पोस्ट है general manager की HR एडमिन में, और इसमें नंबर ऑफ पोस्ट 1 है, लेवल ई एट है ये, पे स्केल है इसमें one lakh twenty thousand to two lakh eighty thousand as per third P R C, और एज लिमिट है इसमें 60 ईयर्स, और टाइप ऑफ अपॉइंटमेंट है डेप्यूटेशन और कॉन्ट्रैक्ट। क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें क्वालिफिकेशन चाहिए graduation, graduate in any discipline from a government recognised university और इंस्टीट्यूट, तो आप graduate होने चाहिए। पर ये क्योंकि ये हाई लेवल की पोस्ट है, काफ़ी अच्छी ये पोस्ट है, general manager की पोस्ट है, पे स्केल काफ़ी अच्छा है, तो ऑब्वियस सी बात है कि इसमें एक्सपीरियंस तो ज़रूर मांगा जाएगा। तो इसमें एक्सपीरियंस मांगा गया है minimum 18 years post qualification total experience and satisfying the below criteria. Minimum relevant experience required है candidate having minimum 5 years experience in HR, क्योंकि ये HR की पोस्ट है तो HR में इसमें मिनिमम 5 इयर्स का एक्सपीरियंस चाहिए। और इसमें प्रेफरेंस दी जाएगी candidate with 2 years full part time degree diploma in HR, personnel management, industrial relationship, industrial relation management from a government recognized university institute, और candidate having knowledge of SAP ERP। तो ये आप डिटेल में चेक कर लीजिए इसमें एक्सपीरियंस क्या-क्या मांगा गया है। अब हम नेक्स्ट पोस्ट देख लेते हैं।
नेक्स्ट पोस्ट है डीजीएम की finance में। ये भी काफ़ी अच्छी पोस्ट है, काफ़ी अच्छा इसमें भी पे स्केल है सेवेंटी थाउजेंड टू टू लाख और नंबर ऑफ़ पोस्ट वन है, लेवल ई फोर है, एज लिमिट है फिफ्टी ईयर्स और इसमें ये भी डेप्यूटेशन और कॉन्ट्रैक्ट पर है और क्वालिफिकेशन इसमें मांगी गई है for a candidate working in railway, state और सेंट्रल गवर्नमेंट, उनके लिए चाहिए graduate from government recognised university institute. और सेकंड है for candidate working in metro rail, railway PSUs, other PSUs, उनके लिए चाहिए सीए या फिर ICWA from a government recognised university और इंस्टीट्यूट। साथ में इस पर भी एक्सपीरियंस मांगा गया है, मिनिमम को मिनिमम ओवरऑल एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड, ये आप डिटेल में चेक कर लीजिए, कुछ प्रेफरेंसेस भी हैं तो आप ये डिटेल में चेक कर लीजिए कि डीजीएम की पोस्ट finance में जो है उसके लिए क्या एक्सपीरियंस है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, नेक्स्ट है पोस्ट नेम डीजीएम, इसमें वन पोस्ट है, लेवल ई फोर है, पे स्केल है seventy thousand to two lakh, age limit है फिफ्टी ईयर्स और ये भी है डेप्यूटेशन और कॉन्ट्रैक्ट पर। क्वालिफिकेशन है graduate in engineering full time from a government recognised university institute और साथ में इसमें एक्सपीरियंस और एलिजिबिलिटी यहाँ डिटेल में मेंशन है, आप सारी चेक कर लीजिए। तो चलिए अब चेक करते हैं नेक्स्ट पोस्ट को। नेक्स्ट है manager की पोस्ट security में और नंबर ऑफ पोस्ट है वन, लेवल ई थ्री की है ये पोस्ट और पे स्केल है sixty thousand to one lakh eighty thousand. Age limit है इसमें for contract and deputation fifty years और for ex serviceman re employment sixty years. तो इसमें दो तरीके से एज लिमिट बताई गई है और ये पोस्ट जो अपॉइंटमेंट है इसमें इसमें अपॉइंटमेंट है डेप्यूटेशन या फिर कॉन्ट्रैक्ट या फिर री एम्प्लॉयमेंट पर। और नेक्स्ट क्वालिफिकेशन इसमें मांगी गई है graduation, graduate in any discipline from a government recognised university institute. तो ग्रेजुएशन मांगी गई है इसमें और साथ में इसमें भी एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा मांगा गया है, आप डिटेल में चेक कर लीजिए क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी अगर हम हर एक पॉइंट डिस्कस करेंगे। तो आप ये अपने जिस भी आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए इंटरेस्टेड हैं आप पर्टिकुलरली उसका एक्सपीरियंस आप डिटेल में चेक कर लीजिए। इस पोस्ट में मिनिमम हाइट भी रिक्वायर्ड है, minimum height 170 centimetre for male and 165 centimetre for female. अब हम नेक्स्ट चेक कर लेते हैं कि कौन सी पोस्ट है। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट पोस्ट है manager की legal में। तो नंबर ऑफ पोस्ट इसमें वन है, लेवल ई थ्री की ये पोस्ट है, पे स्केल है sixty thousand to one lakh eighty thousand और एज लिमिट है fifty years. Type of appointment है डेप्यूटेशन या फिर कॉन्ट्रैक्ट और क्वालिफिकेशन मांगी गई है full time L L B degree from a government recognised university और इंस्टीट्यूट।
एलिजिबिलिटी और एक्सपीरियंस यहाँ पे डिटेल में मेंशन है। Minimum five year post qualification experience and satisfying the below criteria और मिनिमम रेलिवेंट एक्सपीरियंस मांगा गया है। Minimum two years post qualification total experience in legal department, ये आप डिटेल में चेक कर लीजिए। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है पोस्ट नेम manager finance और अकाउंट्स में है manager की post, manager finance and accounts. Number of post इसमें टू है, लेवल ई थ्री और पे स्केल है sixty thousand to one lakh eighty thousand. Age limit है फिफ्टी ईयर्स। ये भी डेपुटेशन या फिर कॉन्ट्रैक्ट पर है। क्वालिफिकेशन मांगी गई है for candidates working in railway, state और सेंट्रल गवर्नमेंट, तो उसमें चाहिए graduate from a government recognised university और इंस्टीट्यूट। और नेक्स्ट है for candidates working in metro rail, railway PSUs और other PSUs, other reputed industries, full time post graduate in M Com finance और M B A, P G D M finance और सी ए इंटर और आई सी डब्ल्यू ए इंटर। तो ये अलग-अलग दो तरीके से यहाँ पे क्वालिफिकेशन मांगी गई है और एक्सपीरियंस की डिटेल्स आप चेक कर लीजिए। ये प्रेफरेंसेस भी यहाँ पे आप चेक कर लीजिए। अब नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है post name A M. A M की पोस्ट है finance में, नंबर ऑफ पोस्ट वन है, लेवल ई टू है और पे स्केल है fifty thousand to one lakh sixty thousand. Age limit है फोर्टी ईयर्स और डेपुटेशन और कॉन्ट्रैक्ट पर ये जॉब है। इसमें भी दो तरीके से यहाँ पे क्वालिफिकेशन बताई गई है। For candidates working in railway, state और सेंट्रल गवर्नमेंट, उनके लिए चाहिए graduation, graduate from a government recognised university और इंस्टीट्यूट। और नेक्स्ट है for candidates working in metro rail, railway P S Us, other P S Us और अदर रेप्यूटेड इंडस्ट्रीज, उनके लिए चाहिए full time post graduate in M Com, M B A finance और C A inter, I C W A inter. तो ये दो तरीके से यहाँ पे क्वालिफिकेशन बताई गई है और एक्सपीरियंस आप चेक कर लीजिए डिटेल में। ये प्रेफरेंसेस भी आप चेक कर लीजिए। अब हम नेक्स्ट देख लेते हैं कि नेक्स्ट कौन सी पोस्ट है। नंबर एट पे मेंशन है post name assistant manager, P R O. Assistant manager की पोस्ट है, नंबर ऑफ पोस्ट वन है, लेवल ई टू है, पे स्केल है fifty thousand to one lakh sixty thousand और एज लिमिट है फोर्टी ईयर्स। ये भी डेपुटेशन और कॉन्ट्रैक्ट पर है। इसमें भी दो तरीके से यहाँ पे क्वालिफिकेशन बताई गई है। Graduation in mass communication, journalism, publicity, public relation, public administration from a government recognised university और इंस्टीट्यूट और Post graduate डिग्री और diploma in mass communication, journalism, publicity, public relation, public administration from a government recognised university और इंस्टीट्यूट। एक्सपीरियंस आप देख लीजिए। और नेक्स्ट है पोस्ट नेम ए एम की, जो HR में है, A M H R. Post name A M H R है और नंबर ऑफ पोस्ट वन है। लेवल ई टू है, पे स्केल है fifty thousand to one lakh sixty thousand, fifty thousand to one lakh sixty thousand और एज लिमिट है फोर्टी ईयर्स। ये भी डेपुटेशन और कॉन्ट्रैक्ट पर है। क्वालिफिकेशन है full time two year M B A P G D M in H R personnel management industrial relation. आप चेक कर लीजिए एक्सपीरियंस भी। और नेक्स्ट ये कुछ कंडीशंस हैं, अप्लाई करने से पहले आप ये सारी कंडीशंस रीड कर लीजिए। और नेक्स्ट प्रोसीजर यहाँ पे मेंशन है how to apply का। आपने अगर इसके लिए अप्लाई करना है तो मेथड है ऑनलाइन। आपने इस वेबसाइट पे जाके ऑनलाइन अप्लाई करना है। मैं आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और online registration shall remain active from tenth November twenty twenty one up to midnight of fifth December twenty twenty one. तो ये दस नवंबर से स्टार्ट होके फिफ्थ दिसंबर तक चलेगी ये रजिस्ट्रेशन, आप तब अप्लाई कर सकते हैं। तो दस नवंबर से पाँच दिसंबर तक। ये है प्रोसीजर ऑफ पेमेंट, किस तरीके से आपने पेमेंट करनी है वो यहाँ पे मेंशन है। और नेक्स्ट है सिलेक्शन प्रोसेस कि आपकी जो सिलेक्शन होगी वो किस तरीके से होगी, ये सारे पॉइंट्स आप चेक कर लीजिए। सारे पॉइंट्स को अच्छे से रीड करने के बाद ही आप अप्लाई कीजिएगा। कभी भी आप बिना सारी एडवर्टीज़मेंट रीड किए कभी भी आपको अप्लाई नहीं करना चाहिए। तो डिटेल में सारी एडवर्टीज़मेंट रीड करिए फिर आप अप्लाई करिए। ये नोटिफिकेशन आई है Madhya Pradesh metro rail corporation limited, a joint venture of government of India and government of Madhya Pradesh. Recruitment notification है for various post. Madhya Pradesh metro rail corporation limited, a joint venture of government of India and government of Madhya Pradesh, is implementing Bhopal metro rail project and Indore metro rail project in the state of Madhya Pradesh. तो M P M R C L invites application from qualified and experienced candidates as per the following post and appointments will be on the deputation contract re-employment up to 5 years on, uh, standard terms and conditions of the organization. तो ये जो recruitment नोटिफिकेशन है ये Madhya Pradesh metro rail corporation limited की तरफ से है। हमने सारी पोस्ट की डिटेल्स को चेक कर लिया है कि कौन सी कौन सी पोस्ट है, क्या सैलरी है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए। आप ये सारा पीडीएफ अच्छे से रीड करने के बाद ही आप अप्लाई कीजिएगा अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो। मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वेबसाइट का लिंक दे दूंगी, आप वहां से क्लिक करके डायरेक्ट वेबसाइट पे जा सकते हैं और सारा पीडीएफ रीड करने के बाद अप्लाई कर सकते हैं। अब मैं आपको दिखा देती हूँ कि जब आप वेबसाइट पे जाएंगे तो ये एडवर्टीज़मेंट आपको कहाँ से मिलेगी। फ्रेंड्स, ये है ऑफिशियल वेबसाइट, ये है ऑफिशियल वेबसाइट का होम पेज।
Madhya Pradesh metro rail corporation limited, government of Madhya Pradesh, ये वेबसाइट का होम पेज है। जब आप इस पे जाएंगे तो ये लेटेस्ट अपडेट जिसको मैंने एरो से पॉइंट करके बताया है, यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे रिक्रूटमेंट फॉर वेरियस पोस्ट, तब एक पेज ओपन होगा, वहाँ पे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। आप उसको डाउनलोड करिए, अच्छे से रीड करिए, सारी इन्फॉर्मेशन आप रीड करके रख सकते हैं। जब ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगी तब आप अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जब भी आप किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो उसकी ऑथेंटिसिटी, वेबसाइट की ऑथेंटिसिटी एक बार खुद अपने लेवल पर भी ज़रूर चेक किया कीजिए। तो फ्रेंड्स, इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी आपकी हेल्प के लिए। तो अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी हो, हेल्पफुल लगी हो, तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ऐसी और अपडेट्स के लिए, और इस वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। Thank you so much, all the best.